बिस्मिल्ला है रह्मान रहीम अस्सालाम अलेकम आप देख रहे हैं मेरा योट्यूब चैनल MBS पाकिस्तान और मैं हूं मौम्मद यासीन खान बहुत शुक्रिया कि आपने मेरी इस वीडियो के क्लिक किया आज की स्टोरी बड़ी इंपॉर्टेंट है हमारी जनेरेशन के लिए उसमें हमारी बेहने भी हैं बेटियां भी हैं जो किसी ना किसी वज़ा से अपने हालात घर के और दूसी चीज़ों के से फैक्ट्री लाइन्स में काम करती है उनके लिए बहुत जरूरी पेगाम है आज का सुनना बहुत इंपॉर्टेंट है मकसर सरफ यह कि एक लोगों ने उसको बारिल किया और उसके बाद जो है वो सारी सेनारियो चेंज हुआ चीज़े पहले वो टार्गेट किलिंग ने लोग समझते रहे हैं मूबाल सनाचिंग के बाद वह टार्गेट किलिंग गई हूँ इसके बाद एक बिल्कुल ही डिफरेंट स्टोरी सामने आई और वह ऐसी स्टोरी थी जो चुका देने के लिए काफी थी अच्छा कुछ लोग अभी तक इस स्टोरी में यही समझ रहे हैं कि जो लड़की का किर्दार अरीबा है वो मुनीफ मुनीफ जो के मक्तूल है उनकी बात है ऐसे नहीं है यह बिलकुल एक डिफरेंट स्टोरी मैं आपको इसलिए सुनाना चाहरा हूँ कि जो लोग जो लड़के और लड़के हैं इसको के तैक्ट्री लाइन में चेंज सिस्टम में काम करते हैं और उनकी लाइफ बहुत डिस्टरब होती है अगर वो कोई गलत कदम उठा लें तो कोशिश करें कि अपने काम से काम रख खाँ, मैं भी आफ कर रहा हूता हूं तो एक फाक्ट्री से लड़के और लड़की चूटे वे होते हैं और वो जा रहा होते हैं तो कुछ पता नहीं होता कौन किस के साथ जारह हूता तो यह बड़ी इंपॉर्टेंट हमारा माश्या है लिग घलत ट्रैक पो जा रहा है फैक्टरी के अंदर जो लोग काम करते हैं उनमें तीन लोग मौझूद हैं अरीबा एक लड़की है शारुख एक लड़का और और मुनीफ यह तीनों एक की चकाप पर काम कर रहे होते हैं अच्छा जी अब जो यह लड़की है अच्छा जो मैं इस्टोरी आपको बैयान कर र स्टोरी अभी तक है जो कुछ रिसीव हुई है जो आएं उसके साब से कि अरीबा जो लड़की है बेसिकली यही प्लैनर है इस मुर्डर का जो कि बेसिकली हुआ है अगर दिखा जाए कैसे विक्यारीबा के तालुकात है मुनीफ के साथ जो बंदा इस दुनिया से चला गय उसके पास इस लड़की अरीबा की कुछ वीडियो थी आप सबसे बड़ी इंपॉर्टन चीज है कि आज के जमाने में वीडियो कैसे होती है और वीडियो कैसे पहुंच जाती है यह कोई मेरी समझाने की बात नहीं है आपको समझते हैं कि जब तक आप खुछ से अपनी वीड यह जबरदस्ती नहीं बना सकता और बात ने यहीं चीज़ें जो है वो इतने बड़े कदम उठाने के उपर चली जाती है हुआ कि मुनीफ की दो साल पहले निकाह हो चुका था अभी रिसेंटली ऑगस्ट के अंदर आइधिंग 14 अगस्य अठार अगस्य ऐसी कोई डेट प तो मैं तुम्हारी तमाम वीडियो और तुम्हारी तमाम तसाविय सोशल मीडिया पर लिख कर दूँगा यह लड़कियों के लिए एक बहुत बड़ी धंकी होती है और इस चीज़ से बचने के लिए जरूरी है कि आप अपने चीज़ें परसनल चीज़ें अपने सेल फून कि अपने चाहिक और अपने वहां पर अपने नुमान के साथ बाएक पर पाहुचे और वहां पर जाकर उन्हों ने उसको जाकर किया फायर करके और यह चीज़ का उन्हें अंदाद रही था कि वहाँ पर सीसी टीवी कैमरा लगे में यह बहुत बड़ी सहूलत है अगर वह ना होते तो शायर यह मामला नहीं निमटता तो वहीं पर उन्हें जाके जो फायर किया और मुबाइल स्नेचिंग का ड्रामा किया पुल असानी से जल्द रायप अपनी होता हो जाता पुलिस की एक इंविस्टिकेशन होती है लेकिन जहां यह चीज़ें वाइरल हुई लोगे तक पहुंची और जो जो कनेक्ट थे शारुख से नुमान से अरीबा से मुनीव से उन्होंने अपने तोर पर इंफिमिशन सोशल इन्वेस्टिकेशन जा रही है और देखें कि क्या होता है बहराल जिस लड़की से मुनीव का निकाह हुआ था वो विचारी बिल्कुल डिफरेंट है उसका इस केस से को लिना देननी उसे पता भी निए कि उसका हस्बेंड कहां इंवाल्व था या उसका क्या चक्कर था य मुराल यह है कि जितनी बच्चियां लड़कियां बाएं बहने फैक्ट्री लाइंस में काम करती हैं प्लीज हर इंसान अच्छा नहीं होता हमारा मजब और हमारा माश्रा वैसे भी मर्दों की दोस्तियों को इतना जादा पसंद लेकिन आपकी प्रॉब्लम यह है कि काम कर होते हैं चेन सिस्टम होता है बात तो की जाती है सब कुछ की जाती है लेकिन बहराल आपकी इज़त आपकी हाथ में आप जितना अपने आपको कवर करके चलेंगी उतना बैतर है क्योंकि यह माश्रा भेडियों का है अभी मर्वा का कैस आप बच्ची का आपके सामने है और करें तो यह सब चीजें के मर्दों का माश्रा है आप अच्चा नहीं होता बहराल जो चीज़ आप बैतर समझती हैं वो करें लेकिन कोशिश करें कि वैक्टरी लायनस के अंदर इस तरह के तौका ना बनाये इस तरह क bize बन्द आपके रजा पना बेह इस तरह के incident होते हैं, इस तरह के वाकियाद होते हैं, और सबसे important चीज, सबसे important चीज, अपनी personal चीजें किसी को WhatsApp ना करें, अपनी personal वीडियो किसी को WhatsApp ना करें, वो सकता है कि आपकी वीडियो में कोई ऐसी चीज नहीं हो, लेकि इस वकत, इस शहर के अंदर, इस मुल्क के तो बहुत सारी ऐसी चीजें तो खुदारा खुदारा unknown बंदे को, ऐसे बंदे को, अगर आपको कोई अच्छा लगता है, कोई पसंद है, तो अपनी family से contact करें, अपनी family से बात करें, direct system है, जो हमारा माश्रा एक system देता है, तो वो एक चक्चकर है, खुद से approach करना, खुद से आते हैं, क्या से होता है, तो माश्रा किस तरफ जा रहा है, society किस तरफ जा रही है, इसे कम से कम, कुछ न कुछ responsibility हमारी है, हम किस तरह समझा सकते हैं, तो मैं इस चैनल के थ्रू लोगों को बता सकता हूं, reality बता सकता हूं, कि end फिर यही होता है, end यही होता है, बहुत से कहां जो मैंने अपने फेस्बूक पर अपलोड करी वह कहते हैं यार बंदा तो चला गया आप उसको जलीड़िण कर रहा है अगर यह अगर यह सूशल मीडिया नहीं होता जनाव अगर ये सोशल मेडिया ये सब चीजे वाइरल नहीं करता तो ये केस इतनी जल्दी रह पप नहीं होता ये भी मैं आपको बता दू है, ये सोशल मेडिया अगर पॉजिटीव वे में चलता है तो हम ही पुलिस और थानों की हेल लोग कर सकते हैं, जैसे करते हैं, तो ये चीज करता हूं इस दुआ के साथ कि आप जहां रहें कुछ रहें और मेरे इस पेगाम को पॉजिटिव लेके स्ट्रैट कीजिए और अगर आपने मेरे इस वीडियो को अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बल आइकॉन प्रिस कीजिए ताकि नोटिफि कर वकर ल clot मेरे जह लागा किड़ कार नोटिव कीजिए और मेरे आपने प्रिस कीजिए प्र